करें अधर प्लास के निशान पर क्लिक करें अगर आपने निव करीट करनी है कोई भी जाएंग तो निव पर क्लिक करें आप लैन लगाने के लिए आप इदर क्लिक कर सकते हैं और जिदर आप कि मेर्ज अधर क्लिक करें अधर से लाइन स्टार्ट हो जाएगी अधर आप लैंट पी लिख सकते हैं अधर साथ एंगल लेख सकते हैं अगर बगहर किसी यानिके आप पॉइंट से रखाना चाहते हैं दूसरे क्लिक करें लैन लागी आप लिए करते हैं तो बार आप इसको क्लिक कर सकते हैं अधर पॉली लैन का अप्शन है लैन और सरकल आर्क रिक्टैंगल यह रिक्लेट स्कैच स्मार्ट पैंड जो बताती है वह सरकल आर्क और लाइन पॉली लैन अगर लैक्टैंगल पार होती है सरकल लगाने के लिए लिए करें और सेंटर पांड दें अधर रिडियस लेखते हैं पंद्रह आठारा मीटर लेखती है आप इदर आपके करें यह असलमें सरकल लग गया है लेकिन चुके ज कर लें यह अठारा मीटर रिडियस का सरकल है इसके मैश करने के लिए अधर क्लिक कर सकते हैं इनकी डिस्टैंस एरिया आईडी पॉइंट एंगल स्केल आप डिस्टैंस पे क्लिक करेंगे इदर एक कलिक करें तो इसका दूसे से जाए यह इसका चुए तोड़ा तर्चा ल इसके लिए तो यह च्छतिस कड़ा इसका सलमें तो यह चुक्त जिसर कर लगा हुए यह हमने सही नहीं लगाया इस वह यह पर मैसे नहीं देरा अज़ा है इसका अगर मिलूम कर सकते हैं यह इसको हो गया 306 साथ दिगरी तो जिरू डिगरी जिरुने 310 डिगरी इस तरह यह एंगल भी चेक कर सकते हैं आप यह पॉली लेंड लगा सकते हैं दर से इस तरह लगाते जाएंगी पूली लेंड लगती जाएगी इसका आप एरिया मालूम कर सकते हैं जितना आपका लेकरते जाएंगे यह इस तरह मालूम होता जाएगा यह आप निचे लिख हुआ आ गया है इसका एरिया है 799.327 पांच मीटर और यह परिमिटर जो होता है यह इसकी जो हमने कलेक जो इस तरह करते रहते हैं इसकी जो अलबाई होती है वह उसको परिमिटर कहते हैं आए तो इसके बाएब में मुझे बिताएगे अगली वीडियो में तब तरके लिए यह लाफिज बाएप